Hey guys, welcome back to the gyaankigareebi youtube channel. दरअसल आप सभी को ज्ञात ही होगा कि PSLV C53 का काउंटडाउन 29 जून 2022 को पाँच बजकर दो मिनट पर शुरू हुआ था, ताकि PSLV C53 30 जून 2022 को छः बजकर दो मिनट पर उड़ सके। यह प्रमोचन PSLV के कोर अलोन वेरिएंट का होने वाला है। इसमें DS EO satellite, नियोसार, नियोसार सैटेलाइट, स्कूप वन सैटेलाइट को उसकी तय कक्षा में पहुंचाना है। इस प्रमोशन में, अ, करीब करीब PSLV के, अ, कोर अलोन वेरिएंट का हम प्रयोग करने वाले हैं और उसके साथ ही साथ यह प्रमोचन सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के द्वितीय प्रमोचन मंच से होने वाला है। दोस्तों, आप सभी को PSLV तथा GSLV के स्वर्णिम इतिहास के बारे में ज्ञात ही होगा। इसी कार्यकौशल को आगे बढ़ाते हुए इसरो ये मिशन करने वाला है। दरअसल यह मिशन आज यानी कि 30 जून 2022 को शाम छः बजकर दो मिनट पर प्रमोचित होना है। इसके लाइव स्ट्रीम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है ताकि आपको लाइव देखने में आसानी हो। और अगर आपको लाइव रिप्ले देखना है तो हमारे लाइव स्ट्रीम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे, दे रखी है ताकि आपको, अ, कभी भी रिकैप देखना हो तो आप वहां से देख सकते हो। दरअसल यह लॉन्च सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के द्वितीय प्रमोशन मंच से होना है। इसमें हम, अ, जैसे मैंने पहले बताया आपको, इसमें नियोसार सैटेलाइट है जो 155 किलोग्राम्स की है, स्कूप वन सैटेलाइट है जो 2.8 किलोग्राम्स की है लगभग, और इसमें जो DS EO satellite है वो 365 किलोग्राम्स की है। और उसमें साथ ही साथ पोएम भी है यानी कि PSLV ऑर्बिटल एक्सपेरिमेंटल मॉड्यूल। यह जो मॉड्यूल है यह मॉड्यूल कोई नहीं बल्कि हमारा चतुर्थ चरण यानी कि फोर्थ स्टेज है। दरअसल अमूमन जब भी PSLV का लॉन्च होता है, लॉन्च के कुछ दिनों बाद PSLV का च-, जो चतुर्थ चरण होता है उसको डी ऑर्बिट किया जाता है, लेकिन इस केस में डी ऑर्बिट नहीं होगा, जस्ट वो ऑर्बिट में यानी कि कक्षा में घूमते रहेगा जब तक वो खुद ब खुद डी ऑर्बिट ना हो। इसमें कुछ, अ, सेंसर्स, अ, जायरोस्कोप्स, अ, लगाए गए हैं और कुछ चीज़ें लगाई गई है नेविगेशन के लिए, लिथियम आयन बैटरीज लगाई गई है, अ, सोलर चार्जर लगाया गया है चार्जिंग के लिए और दूसरी चीज़ें लगाई गई है, अ, टेस्टिंग के लिए। सो, ये हो गई PSLV C53 के नॉर्मल बातें। सो, आपको मिलते हैं हम किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।